हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 8 भूगोल विषय की पुस्तक संसाधन एवं विकास के अध्याय 5, जिसका नाम है उद्योग, के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। हमने आपके ncert के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार अध्याय 1 से लेकर 4 तक सभी के अभ्यास प्रश्न बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिए हैं। साथ ही साथ आपकी विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और गणित विषय की क्लासेस भी चल रही है। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। तो आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे अध्याय 5 के अभ्यास प्रश्नों को। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहले का पहला प्रश्न, उद्योग शब्द का क्या तात्पर्य है? यानी उद्योग शब्द का मतलब क्या होता है ये आपको बताना है कि आखिर उद्योग शब्द से हमें क्या पता चलता है। तो देखें, उद्योग शब्द का तात्पर्य उन समस्त आर्थिक गतिविधियों से है। किनसे है? आर्थिक गतिविधियों से, जहां से धन की प्राप्ति होती है, आय की प्राप्ति होती है। तो उद्योग शब्द का तात्पर्य उन समस्त आर्थिक गतिविधियों से है जो वस्तुओं के उत्पादन, यानी वो गतिविधियां जहां पर वस्तुओं का उत्पादन होता है, खनिजों के निष्कर्षण, धरती से खनिज निकाले जाते हैं, उन खनिजों का निष्कर्षण किया जाता है, अथवा सेवाओं की व्यवस्था, सेवाओं की व्यवस्था जैसे चिकित्सा सुविधा, ये एक सेवा है, जैसे शिक्षक, ये एक सेवा है, है ना, बैंकिंग, ये एक सेवा है। तो उद्योग शब्द का तात्पर्य उन समस्त आर्थिक गतिविधियों से है जहां से आय की प्राप्ति होती है, चाहे उसमें वस्तुओं का उत्पादन हो, चाहे खनिजों का निष्कर्षण हो, या किसी तरह की सेवा प्रदान करना हो, वो सारी गतिविधियां जहां से आय की प्राप्ति होती है उन्हें हम उद्योग शब्द से परिभाषित करते हैं। यानी उद्योग शब्द का मतलब केवल कर कारखानों, केवल कल कारखानों और फैक्ट्रियों से नहीं है। उद्योग शब्द का मतलब उन सभी गतिविधियों से है जहां से आय की क्या होती है, प्राप्ति होती है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा प्रश्न, वे कौन से मुख्य तथ्य है जो उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करते हैं? वे कौन से मुख्य तथ्य अथवा कारक है जो एक उद्योग की स्थिति अथवा उसकी अवस्थिति, उसकी लोकेशन को प्रभावित करते हैं? अब देखो, कहीं पर अगर उद्योग धंधों की स्थापना करनी है तो उसके लिए क्या जरूरी है? सबसे पहले रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल यानी कच्चा पदार्थ या कच्चा माल। किसी भी उद्योग के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है? कच्चा माल। उसके बाद लेबर, लेबर यानी श्रमिक। उसके बाद कैपिटल, कैपिटल यानी पूंजी। इसके बाद मार्केट यानी बाजार। उसके बाद जल, फिर पावर क्षमता, फिर लैंड भूमि, फिर ट्रांसपोर्ट परिवहन, और फिर कम्युनिकेशन यानी संचार सुविधा। ये सारी चीजें हैं वो एक उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करती है कि एक उद्योग कहाँ पर स्थापित होना चाहिए। इसके लिए इन सभी चीजों को ध्यान में पहले रखा जाता है। इन सभी चीजों को ध्यान में रखने के बाद ही किसी जगह का चयन उद्योग धंधे के लिए किया जाता है। तो देखें, उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारकों में क्या-क्या शामिल है? तो उसमें शामिल है संचार यानी कम्युनिकेशन, परिवहन यानी ट्रांसपोर्ट, भूमि यानी लैंड, विद्युत यानी इलेक्ट्रिसिटी, कच्चा माल यानी रॉ मटेरियल, श्रम यानी कि लेबर, पूंजी यानी कैपिटल, बाजार यानी मार्केट और जल यानी वाटर। ये सारी चीजें हैं वो किसी उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करती है। ठीक, आगे तीसरा, कौन सा उद्योग प्राय आधुनिक उद्योग का मेरुदंड कहा जाता है और क्यों? कौन से उद्योग को आधुनिक उद्योग का मेरुदंड यानी रीढ़ की हड्डी कहा जाता है? मेरुदंड का मतलब क्या है? मेरुदंड का मतलब रीढ़ की हड्डी, जिसके बिना कुछ संभव भी नहीं है। तो कौन से उद्योग को आधुनिक उद्योग का मेरुदंड कहते हैं और क्यों कहते हैं? तो देखें, जो आपका इस्पात उद्योग है उसको आधुनिक उद्योगों का मेरुदंड कहा जाता है। पहले प्रश्न का उत्तर मिल गया कि कौन से उद्योग को आधुनिक उद्योग का मेरुदंड कहते हैं, तो इस्पात उद्योग को आधुनिक उद्योगों का मेरुदंड कहा जाता है। अब कारण क्या है? क्योंकि लगभग सभी उद्योगों में इस्पात को कच्चे माल के रूप में प्रयोग लिया जाता है। क्योंकि जितने भी उद्योग हैं उन सभी उद्योगों में इस्पात का उपयोग कहीं ना कहीं कच्चे माल के रूप में किया जाता है। लगभग सभी वस्तुओं के निर्माण में इस्पात का उपयोग किया जाता है। उद्योगों के लिए आवश्यक मशीनें, पोत, रेलगाड़ियां, ट्रक, औजार आदि सभी चीजें किससे बनी होती है? इस्पात से ही बनी होती है। बिना इस्पात के अन्य उद्योगों का विकास संभव नहीं है। अतः इस्पात उद्योग को आधुनिक उद्योगों का क्या कहा जाता है? मेरुदंड कहा जाता है। यानी बाकी जितने भी उद्योग हैं उन सभी उद्योगों में इस्पात का उपयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है। सभी वस्तुओं के निर्माण में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत भाग भी इस्पात का जरूर जरूर यूज किया जाता है। चाहे वो मशीनें बनानी हो, पोत यानी बड़े बड़े आपके जो जहाज होते हैं वो बनाने हो, रेलगाड़ियां बनानी हो, ट्रक बनाने हो, औजार बनाने हो, वो सभी चीजें इस्पात से ही मिलकर बनी होती है। इस वजह से इस्पात के बिना बाकी किसी भी जो उद्योग हैं, बाकी किसी भी उद्योग का विकास संभव नहीं है। इस वजह से इस्पात उद्योग को आधुनिक उद्योगों का क्या कहा जाता है? मेरुदंड कहा जाता है। चौथा, कपास उद्योग मुंबई में तेजी से क्यों विकसित हुआ है? कपास उद्योग है वो मुंबई के अंदर तेजी से विकसित क्यों हुआ है? तो देखो, ये आपका मुंबई है भारत के नक्शे में। इसकी स्थिति देखोगे तो इसके तीनों तरफ क्या है? इसके तीनों तरफ पानी है।
है ना। केवल एक भाग को छोड़ के ये जो पूरा हिस्सा है इधर, है ना, ये वाला हिस्सा ऊपर वाला इधर और इधर नीचे वाले हिस्से, सब जगह क्या है, पानी ही पानी है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि मुंबई एक बंदरगाह की तरह काम कर रहा है, है ना। यहाँ से जल परिवहन की जो सुविधा है वो बहुत ही अच्छी है। साथ ही साथ यहाँ की जो जलवायु है वो कैसी है, वो कोष्ण जलवायु है, मतलब न तो ज़्यादा यहाँ पर सर्दी पड़ती है और न ही ज़्यादा गर्मी होती है। तो यहाँ की जो जलवायु है वो एक सम परिस्थिति वाली है। तो यही कारण है मुंबई में कपास उद्योग सबसे ज़्यादा विकसित हुआ है। देखें, कपास उद्योग मुंबई में तेजी से विकसित हुआ है। पहली सफल पंजीकृत वस्त्र मिल मुंबई में स्थापित की गई थी। सबसे पहली जो पंजीकृत रजिस्टर्ड कपड़ा मिल थी उसकी स्थापना कहाँ की गई थी? मुंबई के अंदर ही की गई थी। कपास उद्योग मुंबई में तेजी से विकसित हुआ है। इसके पीछे कई कारण हैं। पहला कारण है कोष्ण आर्द्र जलवायु। मैंने बताया कोष्ण आर्द्र जलवायु, यानी यहाँ पर न तो ज्यादा गर्मी पड़ती है और न ही ज्यादा सर्दी पड़ती है। फिर मशीन आयात के लिए पतन, यानी मशीनों को खरीदने के लिए यहाँ पर पतन यानी बड़े-बड़े बंदरगाह मौजूद हैं। कच्चे माल की पर्याप्त उपलब्धता, और मुंबई के अंदर परिवहन की सुविधा बहुत अच्छी होने की वजह से यहाँ पर कच्चे माल की उपलब्धता भी आसानी से हो जाती है। कच्चा माल वहाँ पर परिवहन के जरिए आसानी से पहुँच जाता है। दक्ष कारीगरों की उपलब्धता, साथ ही मुंबई के अंदर पूरे भारत भर से यहाँ तक कि विश्व के जो लोग हैं वो भी काम करने के लिए आते हैं। तो यहाँ पर एक से एक बढ़कर दक्ष कारीगर श्रमिक मौजूद है। और मुंबई है वो महत्वपूर्ण समुद्री मार्गों से भी जुड़ा हुआ है, जिसकी वजह से वस्त्रों के निर्यात के लिए भी, वस्त्रों को क्या करने के लिए, निर्यात करने यानी बेचने के लिए भी जो मुंबई पतन है, जो बंदरगाह है, वो सबसे क्या है, अनुकूल है। इस वजह से मुंबई कपास उद्योग के लिए सबसे अच्छा क्या है, सबसे अच्छा स्थान है। और इसी वजह से कपास उद्योग मुंबई के अंदर बहुत तेज गति से क्या हुआ है, विकसित हुआ है। दूसरा प्रश्न, सही उत्तर चिन्हित कीजिए। फोर्ट गैलेस्टर अवस्थित है। फोर्ट गैलेस्टर नामक जो जगह है वो कहाँ पर है? तो ये जगह है आपकी पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। फिर निम्न में से कौन सा प्राकृतिक रेशा है? जैसा कि चित्र दिख रहा है आपका जो जूट है वो प्राकृतिक रेशा है। आगे तीसरा, अंतर स्पष्ट करें, कृषि आधारित और खनिज आधारित उद्योग, और दूसरा है सार्वजनिक क्षेत्र और संयुक्त क्षेत्र के उद्योग। तो सबसे पहले बात करते हैं कृषि आधारित उद्योग और खनिज आधारित उद्योग में अंतर। तो यहाँ पर हमने एक सारणी बनाई है, एक भाग में लिखा है कृषि आधारित उद्योग और दूसरे भाग में लिखा है खनिज आधारित उद्योग। देखें, जो कृषि आधारित उद्योग है वो कच्चे माल के रूप में वनस्पति और जंतु आधारित उत्पादों का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। कृषि पर आधारित जो उद्योग है वो कच्चे माल के रूप में एक तो वनस्पति और जंतु आधारित जो उत्पाद है जिसमें दूध, दही, घी, चमड़ा, है ना। और वनस्पति, वनस्पति से जैसे पेड़ों की छाल, पत्तियां, पेड़ों का आपका गोंद, पेड़ों के छिलके, लकड़ियां, इन सभी का उपयोग वो कच्चे माल के रूप में करते हैं। जबकि जो खनिज आधारित उद्योग है वो कच्चे माल के रूप में खनिज अयस्कों का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? खनिज अयस्क का उपयोग करते हैं। कृषि आधारित उद्योगों के उदाहरण की बात करें, जैसे वनस्पति तेल उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, डेयरी उद्योग, चर्म उद्योग, है ना। इसी तरह मत्स्य पालन, है ना, कुक्कुट पालन, पशु पालन, ये सब कृषि आधारित उद्योग है। खनिज आधारित उद्योग की बात करें, लोह इस्पात उद्योग, मशीन निर्माण उद्योग, रेल के डिब्बों का निर्माण, ये सारे आपके खनिज पर आधारित उद्योग है। आगे बढ़े, तीसरे का दूसरा प्रश्न, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग और संयुक्त क्षेत्र के उद्योग दोनों में अंतर बताना है। तो एक भाग में हमने लिखा है सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग और दूसरा है संयुक्त क्षेत्र के उद्योग। देखो, जो सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग है जिनका स्वामित्व और संचालन दोनों सरकार के हाथ में होता है, इनको इन पर अधिकार, कंट्रोल और इन पर चलाने की जिम्मेदारी ये दोनों किसके हाथ में होती है? सरकार के हाथ में। वही जो संयुक्त क्षेत्र के उद्योग है इन पर स्वामित्व यानी अधिकार और संचालन पर सरकार का भी और निजी व्यक्तियों दोनों का क्या होता है? हाथ होता है। यानी सरकार और किसी प्राइवेट व्यक्ति हो सकता है कोई, या कोई संस्था हो सकती है, उनके बीच में भागीदारी होती है और ये दोनों मिलकर सरकार और जो निजी संस्था या जो निजी व्यक्ति है वो आपस में मिलकर इन उद्योगों का संचालन करते हैं। फिर सार्वजनिक क्षेत्र के अंदर जो संपूर्ण पूंजी लगी होती है वो सरकार की लगी होती है, जबकि संयुक्त क्षेत्र के उद्योग के अंदर जो पूंजी है वो सरकार और निजी व्यक्ति अथवा निजी फर्म दोनों की मिलकर लगी होती है। सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग की बात करें, steel authority of India limited, ये क्या है आपका? सार्वजनिक क्षेत्र का उद्योग है। वही संयुक्त क्षेत्र का उद्योग जैसे मारुति उद्योग, ये कौन सा है आपका? संयुक्त क्षेत्र का उद्योग है। आगे प्रश्न संख्या चार, दिए गए स्थानों में निम्नलिखित के दो दो उदाहरण देने हैं। देखो, सबसे पहला उदाहरण देना है कच्चे माल का। तो कच्चे माल के रूप में लोहे अयस्क का उपयोग किया जा सकता है और कपास का उपयोग कच्चे माल के रूप में किया जा सकता है। फिर अंतिम उत्पाद, तो इस्पात और सूती वस्त्र की कमीज, ये क्या है? देखो, लोहे अयस्क का अंतिम उत्पाद क्या है? इस्पात, और कपास का अंतिम उत्पाद क्या है? सूती वस्त्र की समझ लीजिए कमीज। फिर तृतीयक क्रियाकलाप, तृतीयक क्रियाकलाप में कौन सी सेवाएं आती है? सभी प्रकार की जो सेवाएं होती है वो सेवाएं तृतीयक क्षेत्र में शामिल होती है, जैसे व्यापार हो गया, बैंकिंग हो गया, है ना। ये क्या है? ये आपके तृतीयक क्षेत्र के या सेवा क्षेत्र के उदाहरण है। फिर कृषि आधारित उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग और खाद्य संसाधन उद्योग। फिर कुटीर उद्योग, खिलौने बनाना और हथकरघा।
फिर सहकारिता, आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड और सुधा डेयरी, ये आपके सहकारिता के कुछ, सहकारिता उद्योग के कुछ उदाहरण हैं। तो इस तरह हमने आज की इस क्लास में कक्षा आठ भूगोल विषय के अध्याय पांच उद्योग के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।